C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है कक्षा तीन की पाठ्यपुस्तक हमारे आसपास का चौथा पाठ, Humara pehla school. School में हम कितनी सारी बातें सीखते और समझते हैं, पर जानते हो Humara pehla school कौन सा है? वो है हमारा परिवार। हम अपने परिवार से ही सबसे पहले सीखना शुरू करते हैं। हम अपने परिवार से सबसे ज़्यादा करीब से जुड़े होते हैं, पर हम उसके बारे में शायद ही कभी सोचते हैं। आओ अपने परिवार के बारे में सोचें और बात करें। अपने परिवार का चित्र बनाओ। यदि फोटो है तो चिपकाओ। तुम्हारे परिवार में कौन-कौन है, उनका नाम और उनका तुमसे क्या रिश्ता है, लिखो। अपने परिवार के दो लोगों में आपस का रिश्ता लिखो, जैसे पति पत्नी, भाई बहन, माँ बेटी। तुम लिखो परिवार के दो लोगों का नाम और उनका आपसी रिश्ता। तुम्हें घर में प्यार से किस नाम से बुलाते हैं? तुम अपने घर के लोगों को किस किस तरह से बुलाते हो? यहाँ एक चित्र दिया है। इनमें दो लोग बिल्कुल एक जैसे दिखते हैं। उनका आपस में क्या रिश्ता हो सकता है? तुम्हारी कौन सी बात परिवार में किसी से मिलती जुलती है? जैसे तुम्हारी आवाज़, तुम्हारी आँखें, तुम्हारे बाल, तुम्हारी चाल किससे मिलती है और कैसे? आओ अब अनवरी के परिवार के बारे में कुछ पढ़ें। अनवरी के परिवार के सभी बड़े लोग धोबी का काम करते हैं। परिवार के सभी सदस्य अपनी अपनी तरह से कपड़े धोने, सुखाने, इस्त्री करने में हाथ बटाते हैं। अनवरी और उसका चचेरा भाई तौफीक भी अब ये काम सीख रहे हैं। क्या तुम्हारा परिवार भी मिलकर कोई काम धंधा करता है? यदि हाँ, तो क्या? इस काम में तुम क्या मदद करते हो? हम परिवार में एक दूसरे से बहुत कुछ सीखते हैं। अनवरी के चचा ने उसे और परिवार के सभी बच्चों को साइकिल चलाना सिखाया। तुमने भी अपने परिवार से बहुत कुछ सीखा है। क्या और किससे सीखा है? क्या किसी ने तुमसे भी कुछ सीखा है? कुछ और बातों के बारे में सोचो और लिखो, जैसे जब मैं दुखी होती हूँ तब मैं किनके पास जाती हूँ? जब मैं पुराने दिनों के बारे में जानना चाहती हूँ तब मैं किनके पास जाती हूँ? जब मैं अपने कुछ राज की बात बताना चाहती हूँ तब मैं किनके पास जाती हूँ?
जब मुझसे कोई गलती हो जाती है, तब मैं किनके पास जाती हूँ? जूते बाहर उतार कर ही घर में आना ये सुरेखा के घर का रिवाज है। लेकिन उसके कुछ दोस्त जूते चप्पल पहनकर घर के अंदर आ जाते हैं। इससे सुरेखा के बाबा नाराज़ होते हैं। क्या तुम्हारे परिवार के अपने कुछ रिवाज हैं? कौन कौन से? अपने घर और आस पड़ोस को साफ रखने के लिए तुम और तुम्हारा परिवार क्या-क्या करते हो? क्या तुम्हारे परिवार में किसी की कोई ख़ास आदत है, जैसे ज़ोर से हंसना, खुश होने पर गाना गाना आदि? उनकी तरह करके दिखाओ। तुम अपने परिवार में बड़ों की इज्जत कैसे करते हो? अपने आसपास देखो, लोग क्या-क्या तरीके अपनाते हैं। बड़े जब बच्चे थे। घर के किसी बड़े को अपने बचपन का कोई मज़ेदार किस्सा बताने को कहो। अभी आप सुन रहे थे कक्षा तीन की पाठ्य पुस्तक हमारे आसपास का चौथा पाठ। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.